हाय गाइस, आज है हमारे पास डी फ्रीज और दोस्तों इस डी फ्रीज को देखने मैं आया हूँ कंपनी की तरफ से, हायर कंपनी की तरफ से, ठीक है। इसमें जो प्रॉब्लम्स आ रही थी वो दोस्तों आ रही थी कि इस ये जो हमारा फ्रिज है वो बिल्कुल भी कूलिंग नहीं कर रहा है, ठीक है। तो आज मैं आप लोगों को पूरे स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा कि अगर आप लोगों का डी फ्रीज कूलिंग नहीं कर रहा है तो शुरुआत कहाँ से करें, क्या क्या चेक करी जाती है और सारी चीज़ें चेक करके मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, ठीक है। सबसे पहले तो देखिए इसमें तमाम चूहे ने इसमें अढ़ाया बढ़ा दिया है और इसको आप लोगों को अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है अगर आप लोगों के कुछ कंडीशन ऐसी होती हैं, ठीक है। दुकानदार का फ्रिज है ये, तो भाई दुकान में तो मतलब चूहे आ ही जाते हैं, तो सारी चीज़ें आप लोगों को साफ़ कर लेनी है। तो सबसे पहले तो आप लोगों को ध्यान देना है इसके फ़ैन पे, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। देखिए ऐसा होता है कभी-कभी जो हमारा फ़ैन होता है इसके अंदर एक पंखा होता है, जब हमारा कंप्रेसर ठंडा नहीं यानी कि फ़ैन नहीं चलेगा तो हमारा कंप्रेसर ठंडा नहीं होगा, तो ठंडा नहीं होगा तो दोस्तों हमारा कंप्रेसर क्या है, गर्म होकर बंद होगा। तो सबसे पहली प्रॉब्लम तो इस फ्रिज में ये थी कि इसका जो पंखा है वो दोस्तों जाम हो गया था पन्नी वगैरह ही लग के। तो जैसे ही मैंने इसका फ़ैन चालू किया तो फिर भी दोस्तों फ़ैन तो चालू हो गया मगर इसकी कूलिंग स्टार्ट नहीं हुई। कूलिंग स्टार्ट क्यों नहीं हुई? क्योंकि इसका कंप्रेसर भी स्टार्ट नहीं हो रहा था, ठीक है। तो कंप्रेसर जब स्टार्ट नहीं हो रहा था तो दोस्तों हमें सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप चेक करनी पड़ती हैं। तो आज हम यही सारी चीज़ें कि अगर कूलिंग नहीं कर रहा है तो उसको किस प्रकार से चेक करें, सारी एक एक जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगी। बाकी आप लोगों को वीडियो को लास्ट तक देखना है, अगर लास्ट तक नहीं देखोगे तो दोस्तों आपकी वीडियो में कुछ भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए हमने यहाँ पर जो साफ़ सफाई है बिल्कुल अच्छी तरीके से कर दी है। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा रिले और ओवरलोड का पेच होता है, शुरुआत हम इसी से करते हैं कंप्रेसर से, ठीक है। रिले ओवरलोड के नीचे पेच लगा हुआ होता है, कुछ फ्रिजों में पेच आता है और कुछ फ्रिजों में पेच नहीं आता है, ठीक है। तो आप लोगों को ये पेच खोल लेना है। खोलने के बाद आप लोगों की ये जो डिबिया है ऊपर का, इसका जो रिले ओवरलोड का ये ऊपर का पैनल होता है काले रंग का, ये बिल्कुल अलग हो जाता है बाहर की साइड को। देखिए इस प्रकार से थोड़ा जोर लगाओगे तो ये बाहर आ जाएगा हमारा, ठीक है। ये यानी कि रिले ओवरलोड का एक कवर होता है। तो हम इसको अच्छी तरीके से निकाल लेते हैं। थोड़ा मतलब आप लोगों को मशक्क़त करनी पड़ेगी, बाकी इसमें कुछ लगा हुआ नहीं होता है, बस खांसों में फंसा हुआ होता है, ठीक है। तो पेचकस की मदद से आप लोग इसको निकाल सकते हैं। अब देखिए यहाँ जो हमारा खांचे हैं वो निकल चुके हैं, इसको मैंने निकाल दिया है। अब देखिए अंदर की साइड हम देखेंगे हमारे रिले और ओवरलोड जो कि कंप्रेसर को स्टार्ट करने का कार्य करते हैं, ये हमारे दोनों लगे हुए हैं। अब क्या करना है आप लोगों को, इन जो रिले ओवरलोड है वो देखना है और कहीं से देख लेना है कि हमारा पाइप वगैरह पर से कहीं से तेल वगैरह तो नहीं आ रहा। तेल वगैरह आता है कहीं से, मतलब चिकनाहट होती है तो हमारी गैस भी निकलने का खतरा रहता है, वहाँ से गैस निकल जाती है, ठीक। अब दोनों को हम लोगों सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारे रिले और ओवरलोड है उनको ही हम चेक करेंगे कि हमारे जो रिले ओवरलोड हैं वो सही हैं या नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारे पास कंटिन्यूटी होनी चाहिए, जो कि मेरे पास यह कंटिन्यूटी है पहले से ऑलरेडी, ठीक है। तो देखिए ये हमारी सफ़ेद वाली मतलब ओरिजिनल आती है कंपनी की तरफ से भाई।
तो सबसे पहले देखिए एक सिरा जो हम नीचे साइड है कंटिन्यूटी का इसलिए देखेंगे और नीचे साइड यहाँ लगा देंगे। तो देख सकते हैं हमारी जो मतलब ओवरलोड है दोस्तों वो तो बिल्कुल ठीक है, यानी कि यहाँ से तो हम सर्टिफाइड हो गए हैं कि हमारी कंटिन्यूटी आ रही है। अब यहाँ हम चेक करते हैं, ये हमारी रिले सेट है और रिले सेट में इस प्रकार से हम दोनों चीज़ें चेक करेंगे अच्छी तरीके से लगाए के। तो भाई मैं एक ही हाथ से मोबाइल पकड़ रहा हूँ और एक हाथ से आप लोगों को सिखा रहा हूँ, तो थोड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए हमारी रिले सेट भी ठीक है, आप लोगों की कंटिन्यूटी आ रही है, ये यानी कि हमारी दोनों साइड ठीक है। अब हम चेक करते हैं कंप्रेसर। देखिए हमारा कंप्रेसर भी लगभग यहाँ पर जो मैं चेक कर पा रहा हूँ बिल्कुल ठीक है। तो समझ में दोस्तों अगर आप लोगों की सिचुएशन कुछ ऐसी हो जाती है तो कुछ समझ में बिल्कुल नहीं आता है कि भाई अब क्या दिक्कत है, ठीक है। आप लोग भी सोचते होंगे कि यार अब क्या दिक्कत है। देखिए कंप्रेसर पे भी हमारी कंटिन्यूटी आ रही है, मतलब अब फ्रिज में दिक्कत जो आ रही है दोस्तों कुछ और है। अब यहाँ पर क्या करेंगे हम, ये थर्मोस्टेट वाले जो तार हैं, कभी-कभी ऐसा होता है जो थर्मोस्टेट के जो तार होते हैं हमारे, देखिए रिले ओवरलोड ठीक है, इसको मैं लगा देता हूँ यहाँ। हाँ एक चीज़ आप लोग ज़रूर देखें कि जो जो चीज़ आप लोग स्टेप बाय स्टेप ऊपर से लेकर नीचे तक आ रहे हैं या नीचे से लेकर ऊपर तक जा रहे हैं, तो आप लोगों को उसी प्रकार से लगाते जाना है। बाकी अन्यथा अगर आपने सारी डोरी खोल दी और आपने लगाई भी कुछ नहीं है तो भाई देखिए मिस्त्री लोग तो मतलब ये थोड़ा जानते हैं तो वो तो लगा देंगे हंड्रेड परसेंट, ठीक। तो आप लोगों को वही तार वहाँ पर लगाते जाना, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं करना है कि सारी वायर खोल देनी है, ऐसा आप लोगों को बिल्कुल कुछ नहीं करना। अब देखिए यहाँ पर हमारा जो ऊपर की साइड होता है ये थर्मोस्टेट होती है। तो दोस्तों यहाँ जैसे ही मैंने थर्मोस्टेट को निकाला तो यहाँ पर क्या हुआ, बिल्कुल बारीक तरीके से अंदर से तार कटे हुए निकले। क्या निकले, जो थर्मोस्टेट के हमारे तार है, थर्मोस्टेट का काम क्या होता है दोस्तों, वो होता है कि कंप्रेसर को स्टार्ट करना, ठीक है। अब जब वही तार हमारे जो मेन तार था, देखिए बिल्कुल इस प्रकार से काटा चूहों ने कि हमारा जो तार है वो बिल्कुल भी दिख नहीं रहा था, ठीक है। देखिए दो तार हमारे मेन सप्लाई के चूहे ने बिल्कुल काट दिए। देखिए यहाँ पर मेन लीड का भी एक तार जो कि मेन लीड का डायरेक्ट थर्मोस्टेट पर जाता है, जो थर्मोस्टेट की कनेक्टिविटी हमारे कंप्रेसर को देती है, वही तार यहाँ पर क्या हुआ, हमारे चूहों ने काट दिया, जिसकी वजह से हमारा जो कंप्रेसर है वो स्टार्ट नहीं हो पा रहा था। फैन फैन चल रहा था इसमें, वो भी हिला हुआ था पहले, ठीक है। तो अब हम यहाँ कर, क्या करेंगे, मैंने इन तारों को रोक का वीडियो जोड़ दिया, ठीक। क्या करा मैंने यहाँ पर जोड़ दिया है, और देखिए दोनों तार हमें जोन जोन से कलर वाइज कलर से वो जोड़ दिए, तो कोई दिक्कत नहीं है, इसको हम यहाँ लगा देते हैं। अब तो दोस्तों अब हम यहाँ क्या करेंगे, देखिए अब मैंने यहाँ पर लगाया, अब हम इसको इसको स्टार्ट करके देखेंगे पहले। तो हम यहाँ जो कवर है इसका लगा देते हैं, अगर ना भी लगाओ उसको पहले भी आप स्टार्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपसे कवर नहीं लग रहा है तो इस कवर को आप लगा दीजिए, जितना हमारा रिले सेट को हवा लगेगा उतना हमारा रिले सेट अच्छी तरीके से काम करेगा, ठीक है। ये सेफ्टी के लिए होता है बस, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसे ही हमने देखिए इसको लगाया तार को, जो हमारा कंप्रेसर है वो दोस्तों स्टार्ट हो गया और जो हमारी सेक्शन लाइन थी वो भी गर्म होने लग गई और फ़ैन भी चलने लग गया, तो ठीक है। तो ये जो कंप्लेंट थी दोस्तों वो कंपनी की तरफ से थी, हायर कंपनी की तरफ से थी, जिसको मैंने इसको रिमूव करा, ठीक है। तो आज के लिए बस।